इक उंकार सतनाम करता पुरक निर्पो निर्वेर अकाल मूरत अजुनी सैप अंगुर परसाद परमसितकार योग सास संगजी वाहे गुर जी का खालसा वाहे गुर जी की फते अज जो विचार में आप जीदना संजे करने हान उस दा विशा है अनंद मेई परिवारिक जीवन जगत गुरु शिर्गुर रानक देव जी महराज ने समाज नुएगा समझा आदिती के संसार विच रेंद्या होया मनुखा जीवन ताही सफल हो सकता है जे दीन अते दुनी दो थम्मादे सहारे मनुखा जीवन दा महल उसारे जावे जिसने दुनी तयागी ओवी दुखी होया ते जिसने दीन तयागया ओवी पटकदा ही रेया पगत कवीर जी पनमान देहान कवीर दीन गवाया दुनी सियों दुनी न चाली साथ पाएं को हाडा मारया गाफल अपने हाथ किसे सिख ने शिर्गुर अरजन देव जी नुँ भेंती की ती के सचे पाशा जो दो असी आत्मा ते परमात्मा दे मिलाप लही अपना कुटंब अते परिवार ते आके जंगला वीच जान दी त्यारी कर दियां ता गुर्णानक पाशा जेहा करन ते पावंदी लगां दे प्रभु संजोया पाव कियो प्रमात्मा माता पिता सासोरा अते होर साख सबंदिया दे रूप विच तेरे कारविच ही मौजूद है इसलिए सिखी विच सरवतर में ग्रेस पर दानदा विदान लागू कीता गया है शिर्गुर नानिक देव जी फरमान देहान सत्गुर की एसी वडियाई पुत्तर कलत्तर विचे गत पाई अनांद का आर्ज तो बाद अनांद में परिवारिक जीवन की में प्रापत हो सकता है इस गल्दा उत्तर शिर्गुर अमरदास जी महराज रुजाना अनांद साय विच दिन देहान अनंद अनंद सब को कहे अनंद गुरु पाव गुरु दसी जीवन जुकतन सार जी के ही परम अनांद दी प्रापती हो सकती है परिवारिक जीवन शात ते सुखा पर पूर प्रतीत करन लई गुरु जी ने कुचजी, सुचजी, सुहागण, दोहागण, गुणवंती, आद विश्या दे बाणी रज के जीवरु प इस्तरीदा मार्ग दर्शन कीता है, इस रोहानी संदेश नू संसारी रूपी टाल के अदर्शक पती पतनी बन के इस मनुखा जीवन नू परमात्म में विच अपेद करन दी ट्रेनिंग असी परिवारिक जीवन विच्चो ही लेनी है, गुरु साय फरमान दिहान, पेईड अते पतनी दा सुवा आपस विच मिलदा होवे, पती अते पतनी ले हुकम है, पिर तन पिर एन आखियन बेन इकठे होए, एक जो दोई मूर्ती तन पिर कहिये सोई, शिर्गुर नानिक देव जी महाराज ने मर्द प्रतान समाज विच इनकलाब ले अंदे होए, पतनी गाई है, कि पहला अपनी स्यानप अते ल्याकतनाल अपनी पतनी दा मांच जिते, तन पिर पावे, तन पिर पावे, नारी जीओ, ओथे पतनी नु भी एयो अदायत है, फिर तन पावे, तन पिर ए पिर कर सोहे नार जे पिर पावे जियो चूठे बेन चवे काम नावे जियो पती लई गुर्वानी वीच मिठा बोलन दा वयान है मिठ बोलना जी हर सज्जन स्वामी मोरा हो सम्मल ठकी जी ओ कदे न बोलने कोरा ते पतनी लई विये हो दायत है गुर्मुक सदा सुहागनी पिर राखिया उर्तार मिठा बोलने नीव चलने सेजे रवे पतार पती यते पतनी ने उच्चे सुचे आच्रंदा तारनी भी होना है गुरु साहिब दो पदेश है करकी नार त्यागे अंदा पर नारीसियों का ले तंदा जैसे सिंबल देख सुवा बिक्साना अंत की बार मुआ लप्टाना ओथे पतनी लेवे हो दाइत है तुंडे अंदी ये सुहाग कू तोतन काई कोर जिना नाव सुहागनी तिना चाक न होर अनंद मेई परिवारी जीवन निर्वा लेई पती पतनी ने दुख समय एक दूजिदा साथ देना है जा सुख ताशो रावियो दुख पी समाल होए नानक कह सियानी है इव कंत मिलावा होए अनंद मेई परिवारी जीवन निर्वा लेई जित्थे पती ने अपनी सियान अपनाल पूरे परिवारनू एकता दे सूतर विच प्रोके रखना है ओथे पतनी नेवी अपनी सियान अपनाल पूरी परिवार दी एक चंगी सलाकारवी बनना है गुरुप आशाद उपदेश है बत्ती सुलखनी साच संतत पूत आग्या कारी सुगर सुरूप इच पुन्नी मन कंत स्वामी सगल संतोखी देर जठाणी सब परिवारे महें स्रेष्ट मत्ती देवी देवर जेष्ट तांसो ग्रेजित प्रगटी आए जन्नानक सुख्य सुख भिहाए सासत नूद रिष्टा के हो जय होवे इस गल दा जवाब सन्गुरतेग बहादर जीदे जीवन इत्यास विच्चो मिल दा है सास होवे ता माता नानकी जी वरगी नूँ होवे ता माता गुजरी जी वरगी याद रहे के माता गुजरी जी दे कार एक को एक पुत्तर शिरी गुरु गोविन सिंग जी दा जनम व्यातो पूरे चोंती साल वाद होया पर माता नानकी जी ने कदे अपनी नू माता गुजरी जीनू मंदे बोलना बोले ते ना ही नू ने कदे अपनी सस माता नानकी जीनू किसे किसम दा कोई उलांबा दिता जाज़ दिया पढ़ियां लिखियां बीभियां पेखी पखंडी सादों दे मगर लाग के जंतर मंतर शड के कागई दियां आटे दियां देवियां नू पूज़न दी बजाए सच्मुझ देवी गुणा दियां मालक गुरु सुपतनियां दी जीवन तो सेध लेलें ता साध दै परिवारिक जीवन सचमुझ अनन्द में बन सकता है सास तोरा दियोर्दरानी जेट जठानी आध रिष्टिया नाल सतकार की में कायम रखना है इस गल्दी सेधि सानु गुरु वाणी विच्चो प्रापत हुन दी है पर जे बाई चास सास तोरा दियोर्दरानी जेट पोपो लू है हब बेपस पुनें दे बतन जा मैं सजण तू है हो सारे इस्तेदार पावे खाक शान दे फिरन पर पती पतनी दे सुवाविच कदे कुड़तन नहीं आने चाहें दी हुनगे पिता दा की फर्ज है गुररजन देवी फर्मान देहान जैसा बालक पाए सुपाई लख पराद कमावे कर उपदेश चिड़के वो पांती बोहड पिता गल लावे पिछले ओगन बक्षले प्रव आग्य मार पावे जे बालक गाहे बगाहे गलतियां करदा रवे ता पिता दा की फर्ज बनदा है सब तो पहली गल कर उपदेश पाप प्यार नाल समझावे चिड़के वो पांती जे कदे चिड़कना भी पवे ता संकोच नहीं करना चाहेंदा बोहड पिता गल लावे मुर के फेर प्यार न ना राखस देते हुन माता पिता तो बाद संतांदा की फर्ज है एवी गुर्वानी वीच समझाया गया है क्योंके माता पिता अपने बच्चे नू पाल पोस के इसकर के वड़ा कर देयान ताके हो वड़ा हो के आप भी सुख पोगे ते उना दे सुखा लेवी जतनशील हो संतान गुरु दसी जीवन जुकतनसार जी के अनंद में जीवन नर्वाली जतनशील हो रहे हां एह होई कारण है कि साड़े समाजुद बिर्द आश्रमा दी गिंती दिनों दिन वद दी जा रही है चंगे पड़े लिखे बच्चे अपने माबाबनों चुके बिर्द आश् करम कांडी होंदा सबूत दिन दे हां ऐसे पुले पड़के लोका नू फिटकार पांदे हो गुरु पाश्या कहन दे हां जीवत पितर न माने को हूँ मुए शिराद कराही पितर पी बपुरे को क्यूं पावे को हूँआ कू कर खाई सो अंत बीच मैं नहीं कवाँगी के साड़ा ये समाज सच मुझी का अदर्शक समाज बन सकदा है ते साड़ा ये परिवारिक जीवन भी अनंद में ही बन सकदा है जे असी गुरु पाश्या जी देने पावन बचनानू अपने जीवन दा अदार बनावाँगे मैं सत्गुर सेती पिर हडी क्यों गुर्बिन जीवा माओ मैं गुर्बानी अदार है गुर्बानी लाग रहाओ उल गलती ले खिमा परवानो जी फते वाहिगुर जी का खालसा वाहिगुर जी की फते